हरी कृष्णा, पूर्ण प्रोष्ण पूर्ण उत्तर आपके जिग्यासाओं का अंतिम पड़ाव कारिकरम में आपका स्वागत है आज आपके प्रश्णू का उत्तर श्रीमान अमरियंदर प्रभु देंगे अमरियंदर प्रभु अंतराश्य कृष्ण भावनामरित संग के संस्थापकाचार्य अभैचर्णा रविंद भक्ति वेदान्त स्वामी श्लिप्रभुपात के प्रिय शिश्य परम पूजिय राधागोविन महाराज के शिश्य है Massachusetts University से अमरियंदर प्रभु ने Electrical Engineering में Master's किया है तथा मायापुर Institute of Higher Education से भक्ति शास्तरी भी किया है अमरेंदर प्रभु विश्व के अनेक शेहरों तथा विश्व विद्याले, मंदिरों, भक्ति व्रिक्ष में प्रचार करते हैं तथा YouTube, WhatsApp और Facebook के माधियम से भी कृष्ण भामनामरत का बड़े ही सुन्दर रूप से प्रचार कर रहे हैं तो आईए, आज हम इस कारिक्रम का सबसे पहला प्रश्ण लेते हैं मैं बिनोद साहानी हरीद्वार से बोल लाँ हमारे अचारे जैसे बारा महाजन, दुरुव माराज, प्रालाद माराज, आज युए सब स्री बिश्व की भक्ति करते थे लेकिन हमें गौडी संपरदय में बताया जाता है, की श्री कृष्ण सबसे महान है, तो हम जैसे जिवृ, जो स्री कृष्ण की भक्ति करते हैं क्या उन पुरु अचार्यों तता महाजनों से बड़े हैं, जो स्री बिश्व की भक्ति करते थे किर्प्या सन से दूर करें हरे कृष्णा तो श्रीमत भागोतम में बारा महाजन का उल्लेक है स्वयंभू नारध शंभू कुमार कपिल मनू जनक प्रलाद भीष्मो बली वया सकी वयम तो ऐसे बारा महाजन का उल्लेक है स्पश्च रूप से तो ये महाजन कहलाते हैं और श्रीमत भागोतम में ये बाद भी स्पश्च है कि विष्णू कृष्ण के अन्श है अधिक से अधिक लोग ये धारणा रखते हैं कि विष्णू सबके उद्गम स्थान है स्रोत है और कृष्ण उनके एक अवतार है और दश आवतार में से एक है पर नाना प्रकार के ऐसे प्रमाण है शास्त्र अनुसार जहां ये स्पश्च रूप से जाना जा सकता है कि कृष्ण सबके स्रोत है जैसे कि ब्रह्मा सम्मीता के पाच्वय अध्याई के पहले श्लोक में ब्रह्मा जी जो इस बहुत इक स्तर के सृष्टी करता है वो बताते हैं तो पहले लाइन में बताते हैं सभी इश्वर है सभी थोड़े फार्म में कंट्रोलर है पर पुर्ण रूप से पराम कंट्रोलर पराम इश्वर क्रुष्ण है उसी प्रकार पुरान में एक बहुत सुंदर प्रमान है जहां शिव जी पार्वती को कहते हैं कि आराधना नाम सर्वेशाम विश्णु आराधनम परम तो यहां कहते हैं विश्णु परन्तो जिस प्रकार आप कंटेक्स देखेंगे वो flow of verses तो यहां कृष्ण का उलेख है दान मांगती है तो शिव जी पहले उनको राम नाम देते हैं और पारवती जी राम नाम का जब करते हैं और उसके बाद पुना जब दान मांगती है तब शिव जी कृष्ण नाम का दान देते हैं तो यहां स्पश्च रूप से उलेक जो है कृष्ण नाम का है उसी प्रकार हम देखते हैं कि भगवत गीता में कृष्ण कहते हैं कि मत्त परतरम नान्यत कि सभी देवी देवताओं में मैं सर्वस्रेष्ठ हूं और अलग-अलग स्थान में ये स्पष्ट रूप से कहा गया है जैसे कि सूत गोस्वामी कहते हैं यहां भी कृष्ण का उलेख है उसी प्रकार दशावतार स्तोत्र में जैदेव गोस्वामी जो वरिष्ठ आचारियों में से स्रेष्ठ है वो कहते हैं वेदान उद्धरते जगनति वहते भुगोलम उद्विप्रते दैत्यम दारयते बलिम छलयते खशत्रक्षयम कूरवते पवलस्त्यम जयते हलम हलयते कारुण्यमातन्वते मलेचान मुर्चयते दशकृतिकृते क्रिष्णाय तुब्यम नमाः तो इस प्रकार अलग-अलग स्थान में, अलग-अलग प्रामानिक शास्त्र अनुसार, हम ये जान सकते हैं, कि कृष्ण सबके उद्गम स्थान है, सबके स्रोध है, तो अब ये चौदा, ये बारा महाजन, जिनका उल्लेक श्रिमत भागवत में है, ये विशेश रूप से अलग-अलग लीला अनुसार, अलग-अलग इश्टदेव की आराधना करते हैं, जो सब विशेश रूप से विश्णु तत्व हैं, जैसे कि पहले महाजन है स्वयम्भ इसलिए उनका नाम पद्म योनी है, वो ऐसे योनी है जो पद्म नाभी भगवान के पद्म से उत्पन होते हैं, तो ब्रम्हाजी विशेश रूप से विश्णु की आराधना करते हैं, परंतु सर्वस्रेश्ट लीलाओं में ये प्रदर्शित होता है, कि व्रज लीलाओं म ताकि श्रीमती राधरानी के चरन कमल, के चरन रेनु से वो स्परशित हो जाए, तो ये ब्रम्हाजी के चार मुक, दानगड, मानगड, भानगड और विलासगड इस प्रकार चार परवत के रूप में प्रकट हो जाते हैं, दूसरे महाजन है स्वयंभु नारद, तो नारायन का नाम उचारन करते हैं, परन्तो वो भी सर्वस्रेष्ट धाम, ब्रिंदावन धाम में राधा और कृष्ण की उपांसक है, उपासना करते हैं, नारद जी का उलेक है कि नारद मुनी भज़हे वीना, राधी का रमन नामे, राधी का मने श्री राधरानी और रमन श्री कृष्णा, तो विशेश रूप से ब्रज लीलाओं में ये महान उभाव नारद मुनी भी राधा कृष्ण के आराधना ही करते हैं, और वो इतने इच्छुक हो गए कि रास लीला और विशेश रूप से राधा कृष्ण के माधुरे लीला में उनको प्रवेश करना ह इसलिए वो प्रार्थना किये और योग माया और विशेशता ललिता सखी के अनुकंपा के बाद वो नारद मुनी से नारधी गोपी बन गए, तो वो भी अब विश्णु अराधना का प्रदशन करते हैं, पर वरज लीलाओं में वो भी गोपी स्वरोप में श्रीशी राध सायता के लिए, सायता हे तु, वो अलग-अलग इष्टदेव की आराधना करते हैं, जैसे कि वो तमस गुणावतार की रूप में तांडम रित्य करते-करते, विश्णु की आराधना करते हैं, तो जब भगवान राम-चंद्र की रूप में अवतरित होते हैं, तब वो रास लिला अस्वाधन करते हैं और विशेशत माधुरे लिला का अस्वाधन करते हैं तब शिव जी इच्छा करते हैं कि वो भी प्रवेश करें और इस व्रज माधुरे लिला और माधुरिय भाव कभ वो भी रसास्वाधन कर सकें तो वो भी नारद जी की तरह गोपिश्वर महादेव गोपी के रूप में विराजमान है फिर है चार कुमार सनक सनातन इत्यादी तो उनका भी वर्णन श्रिमती राधरानी के करुणा मैं गुण का महिमा प्रचार करते हैं तो बहारी दृष्टी कोंड से वो विश्णु भक्ती जरूर करते हैं पर अंतरगत उनके अंतर के दृष्टी कोंड से देखा जाए तो वो विशेशतर राधाकृष्ण उपानसक है तो वैसे देखा जाए तो प्रतेक महाजन अलग-अलग लीला अनुसार, स्थान अनुसार समय अनुसार वो अलग-अलग विश्णु मूर्ती के उपानसक है पर पूर्ण रूप से सभी राधाकृष्ण के उपानसक है तो करते-करते हम सबकी बारे में चर्चा तो कर सकते हैं पर मैं अंतरत शुगदेगोस्वामी की बात करूँगा तो वो पूरे श्रीमत भागव अलग-अलग प्रकार के विश्णु मूर्तियों का वरणन किये हैं दशावतार का वरणन किये हैं 24 अवतारों का वरणन किये हैं पर वो भी श्रीशी राधा कृष्ण के ब्रजलीलाओं में श्रीमती राधराने के हस्त कमल में स्थित एक बहुत सुंदर शुक पक्षी है इ इसलिए गौड़य वाईश्णव सिध्धान्त अनुसार हमें इस पत्चिनों पर चलना चाहिए और श्रील प्रभुपाद के पुस्तक का ध्यान करके हमारे जीवन को सफल करना चाहिए हरे क्रिश्णा मेरा नाम है मुकुंद पारोई मैं कलकत्ता से बोल रहा हूँ मेरा प्रश्ण यह है कि भगवाद गीता में दुसरे अध्ये में भगवान कृष्ण कहते हैं कि भगवान विश्णु के लिए यज्य करो और यहां पर भगवान कृष्ण अपने बारे में नहीं बता रहे है ऐस तो ऐसा कहां जा सकता है कि भगवान कृष्ण ग्यव्रक्वयर कृष्ण हे लिए और ब्गवान विश्णु न은 भगवान है तो और विश्णु में बोल रहे हैं अपने बारे में क्यों नहीं बोल रहे है तो विश्णु और कृष्ण में कोई अंतर भी नहीं है और अंतर भी है तो दो प्रकार के द्रिश्टी कोंड है तत्व विचार और दूसरा रस विचार तत्व विचार माने तत्व अनुसार तत्व दृष्टी कोंड से अगर देखा जाए तो उसको तत्व विचार कहा जाता है और रस विचार माने रस के दृष्टी कोंड से तो तत्व दृष्टी कोंड से तत्व विचार अनुसार विश्णु और कृष्ण अभिन है कोई भी फरक नहीं है कृष्ण विश्णु त प्रवाला रवी तट्व कि हिसाब से कृष्णों में फारखै जैसे चार गुन बीनी है जैसे कि रूप माधुरी वेड़ंँ माधुरी इत्यादी तो इसका विस्तरा विस्तार में इसका उलेक भक्तिर असामरत सिंदु में शिलाह रूपगुस्वामिपाद करते हैं आप पढ़ सकते हैं तो यहां जब भगवान बताते हैं हमें ये बात रखना चाहिए समझना चाहिए कि जैसे एक पिता का उधारण दे तो पिता जब दफतर जाते हैं तो कोट सूट पहनते हैं और बॉस उनको उनके नाम से बुलाते हैं तो कई लोग उनको सर बुलाते हैं और उनका जो भी कार्य हैं दफ्तर में बहुत फॉर्मल है, वो corporate environment अनुसार बहुत फॉर्मल बहेव करते हैं, पर यही पिता जब घर आ जाएं, अराम से सो जाते हैं, या कभी-कभी short span कर घुमते हैं, या newspaper पढ़ते हैं, या कभी-कभी बाहर जाकर सबजी खरीद के लिए आत करते हैं, तो वो side जो है पिता का, जो कार्य करते हैं, जो दफ्तर में क्रियाशील होकर कार्य करते हैं, भागवत तत्व अनुसार वो विश्णु है, भगवान के हिसाब से अगर देखा जाए, वो side of भगवान जो सृष्टी बनाते हैं, सृष्टी करता हैं, सब के उद्ग करता जो है, जो आराम से रस अस्वाधन करते हैं, अपने निजी परिकर के साथ लीला रचाते हैं, वो कृष्णा है, तो हमारे बहुत एक उदारन अनुसार पिता का उदारन ठीक है, जिस प्रकार पिता खुल के जीते हैं अपने घर में, वो फॉर्मल नहीं बनते हैं, इन माखन चुराए, तो भगवान तो माखन नहीं चुरा सकते हैं तत्वा अनुसार, पर रस अनुसार भक्त को संतुष्टी प्रदान करने हैं, तो वो माखन चुराते हैं, या मृदभक्षन करते हैं, या जो भगवान विश्णो के रूप में मुक्ती प्रदाता हैं, वो वो ही है तत्व अनुसार पर लीला में फरक है तो अभी आप पूछेंगे यद्न्य जब हम करते हैं तो इसके परम भोकता कौन है कौन आकर स्विकार करता है यह वही स्विकार करेगा जो कारिय करता है तो भगवान का जो साइड है जो यद्नेश्वर नाम से प्रसिद्ध है जो सभी यद्न्य का फल प्रदान करते हैं और भोकता के रूप में विराजमान है वो विश्णु है और कृष्ण वो यद्न्य जाकर बाबा नंद बाबा को बोलेंगे यद्न्य मत करो इंद्र के लिए आपको अगर आराधना करनी हो तो गिरिराज गोवर्धन की आराधना करो तो लीला आस्वादक जो हैं वो कृष्ण है तो यहां तीसरे अध्याय में वो उसी भाव से यह व्यक्त करते हैं कि यद्नेश्वर तो विश्णु है और यद्न्य उनके लिए करनी चाहिए तत्व अनुसार अभिन रस अनुसार भिन पर हम देखेंगे जैसे यह चलता की और वो परिवर्तन कर लेते हैं जैसे वो कहते हैं श्रद्धावान भजते यो माम जो मेरी भजन करता है उसी प्रकार वो कहते हैं मुझसे बढ़कर और कोई नहीं तो और स्पश्ट रूप से अब वो विश्णु से कृष्ण के और परिवर्तन करते हैं पर शुरुवात में यदनेश्वर के रूप में विश्न की आराधना का बताते हैं, उनको उनकी उपासना का संदेश देते हैं. तो इस प्रकार हम समझ सकते हैं कि विश्णु और कृष्ण अभिन्य है तत्वा अनुसार पर रस अनुसार भिन्य है इसलिए विश्णु वैखुंट के नाथ है और कृष्ण आदिपती गोलो केश्वर है हरे कृष्ण भक्त पद धूली आर भक्त पद जाल भक्त भुक्त अवशेश एई तेन महावल ये श्लोक का इनर मिनिंग क्या है हरे कृष्णा भक्त पद धूली आर भक्त पद जाल भक्त भुक्त अवशेश तीनी महावल ये श्लोक कि भक्ति में अगर प्रगति करनी हो तो ये तीन सरल मार्ग है जहां से हम भक्ति कर सकते हैं और भक्त के आशिरवाद को पा सकते हैं जैसे भक्त पद धूली भक्त के चरण कमल से चरण रेनु लेना और पूर्ण शरीर में उसको स्परश करना उनको नमन करना दंडवत देना ये पहला अंग है दूसरा पद धूली पद जल माने उनके जो शुद वाईशनव है गुरुजन है उनके चरण अमरित को पीना पान करना और भक्त भुक्त अवशेश तीसरा है उचिश्ट भोजन उन्होंने लिया हुआ प्रसाद ग्रहन करना महा प्रसाद के रूप में तो ये तीन बहुत स पश्टूप से कहा कि भक्त पद धूली माने भक्त जैसे चलते हैं उस पद धूली का अनुगमन करना माने उनके जो शिक्षाएं हैं उपदेश हैं उसको हमारे जीवन में उतारना ये पहला है ये एकदम इंटरनल मीनिंग है अंद्रूनी दृष्टिकॉन से अगर देखा जाए ये वास्तविक अर्थ है उनके जो भी शिक्षाएं हैं उपदेश हैं उनको जीवन में उतारना और उनको बहुत महत्वपूर्ण रखना पद जल इसका अर्थ यह है कि वह जो भी हरीकथा देते हैं भगवान के बारे में जो भी वह वरणन करते हैं इस रस को अपने करणेंद्रियों से पान करना इसलिए भागवत को कह गया है बहद भागवत रस करते हैं तब हमारे अंतरगत भक्ति यागरित होती है तो यह दूसरा है और तीसरा भक्त भुक्त अवशेश तीनी महाबल मने उन्होंने भगवान के प्रती जो प्रिती जो आसक्ती जो अगाड प्रगाड आस्था जो उत्पन की है उसका लेश मात्र अगर हम स्वाद करें जैसे कि वो भाव जो भगवान के प्रती रखते हैं उससे प्रेर्णा ले उसके एक छोटे से एक आटम जैसे एक परमानु लेश मात्र वो ले वो भाव उनकी रिदय से और उसको हमारे जीवन में उतारें उनसे सीख लें उनसे प्रेर्णा ले प्रुत्साहित होकर भक्ती में आगे बड़े यह तीसरा अंग है तो बाहरी दृष्टी कौन से उनका प इसे गौन और मुख्य ऐसे दो अर्थ हैं हरे कृष्णा इसी के साथ हमारा आज का कारिक्रम समाफ्थ होता है यदि आप भी हमें अध्यात्मी प्रश्ण पूछना चाहते हैं तो प्रुप्या करके अपना प्रश्ण आपके नाम तथास्तान के साथ ओडियो या वीडियो म प्रुप में वाट्साप के माध्यम से 998706060606 पर भेज सकते हैं और आप हमें आपका प्रश्ण आसकेचके टीवी अधरेट जीनमेल.com पर भी इमेल कर सकते हैं आपके सभी प्रश्णों का उत्तर अवश्य दिया जाएगा धन्यवाद हरे कृष्णा कृष्णा